Breaking news, ये एक अलर्ट वीडियो है ca foundation December 22 स्टूडेंट के लिए। मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही सॉरी बोल देता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट अभी पढ़ रहे होंगे क्योंकि कल एग्जाम है, कुछ स्टूडेंट सो रहे होंगे। बट जो भी अपडेट आता है मेरा काम है सबसे पहले आप लोगों को इन्फॉर्म कर देना ताकि आपके मन में एक भी डाउट ना रहे। जब मैं इंस्टाग्राम ओपन कर रहा हूँ या यूट्यूब कमेंट बॉक्स में कंटिन्यूअस डाउट आ रहा है एक फॉर्म के बारे में, स्टूडेंट कंटिन्यूअस मुझसे पूछ रहे हैं और स्टूडेंट बोल रहे हैं कि नेक्स्ट एग्जाम में उसको लेके आना, अदरवाइज उनको एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा ca foundation December 22 का। उस फॉर्म का नाम है minor form. तो minor form के बारे में इसमें पूरा डिटेल में बात करेंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है ऑलरेडी कि मैंने वीडियो बना करके इन्फॉर्म कर दिया था दिसंबर 22 का ICAI minor form release नहीं किए हैं, बट एग्जाम सेंटर पे स्टूडेंट से मांगा जा रहा है minor form. तो इस वीडियो में पूरा सॉल्यूशन बताएंगे, तो वीडियो को कहीं पे स्किप नहीं करना है। वीडियो को स्किप करोगे तो आपके मन में बहुत सारा डाउट आ सकता है। मैं पूरा कोशिश करूंगा इस वीडियो को अगर आप पूरा कंप्लीट देख लोगे तो आपके मन में एक भी डाउट नहीं रहेगा। तो आप लोग comment करके जरूर बताना किस किस के एग्जाम सेंटर पे minor form मांगा गया, प्लीज़ comment करके जरूर बताइएगा। minor form उनको भरना होता है जिनका एज 18 साल कंप्लीट नहीं हुआ, वो माइनर हो, उन्हीं को minor form फिल करना होता है। अब आपके स्क्रीन पे जुलाई 21 का एग्जाम गाइडलाइन शो कर रहा है। ऐसा ही सेम गाइडलाइन नवंबर 20 के एग्जाम में आया था। जब इसको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे जाओगे तो यहाँ पे minor form के बारे में लिखा होगा। इसके बारे में पॉइंट नंबर 17 में लिखा हुआ है minor form के बारे में। जो भी कैंडिडेट माइनर होंगे उनको पेरेंट्स से कंसेंट लेने के बाद ही एग्जाम में अपीयर करना होता है। पेरेंट्स से कंसेंट लेने के लिए आपको minor form फिल करना होता और एग्जाम सेंटर पे सबमिट करना होता था। तो minor form फिल करोगे उससे आपको पेरेंट्स से अटेस्ट भी करवाना पड़ता था। तो जिस भी एग्जाम में आईसीएआई को minor form चाहिए तो आईसीएआई गाइडलाइन में मेंशन कर देते थे और साथ में minor form को अपडेट करते थे। बट अब आपको दिसंबर 21 एग्जाम का गाइडलाइन शो कर रहा है। यहाँ पे कहीं पे भी इस गाइडलाइन में मेंशन नहीं किया गया है minor form के बारे में और ना ही ICAI minor form release किए हैं। बट पता नहीं एग्जाम सेंटर वाले क्यों मांग रहे हैं minor form. एक बार फिर से बोलें, दिसंबर 22 एग्जाम के लिए minor form को अपडेट नहीं किया गया, बट इस वीडियो में आपको पूरा सॉल्यूशन दे देंगे जिनसे भी एग्जाम सेंटर पे मांगा जा रहा है। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, ये minor form को आप डाउनलोड कर पाओगे chartered studies के टेलीग्राम चैनल से। आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है chartered studies और ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे ये minor form मिलेगा। अब आपको क्या कर लेना, वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। देखो, minor form उन्हीं को एग्जाम सेंटर पे ले जाना होता है जो माइनर होते हैं। ध्यान से दूसरी बातें को सुन लेना। अगर आपने अकाउंट का पेपर का एग्जाम दिया और आप माइनर भी हो और आपसे minor form मांगा नहीं गया तो स्किप कर दोगे। बट जो भी माइनर स्टूडेंट है और जिनके एग्जाम सेंटर पे कंटिन्यूअस मांगा जा रहा है minor form के बारे में कि आपको नेक्स्ट पेपर में लेके ही आना होगा, तो वो लोग इस minor form को chartered studies के टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद इसको प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा नियर शॉप में जा करके, ब्लैक एंड व्हाइट ही प्रिंट आउट निकलवाइएगा। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद इस minor form को फिल कर लीजिएगा। ब्लैक बॉल पेन से भी फिल कर सकते हो या ब्लू पेन से भी फिल कर सकते हो। ओल्ड minor form को एडिट करके बना दिया गया है दिसंबर 22 का minor form. तो जो भी एग्जाम सेंटर पे मांगा जा रहा है कंटिन्यूअस स्टूडेंट से, तो ये minor form आप सबमिट करोगे, कोई दिक्कत नहीं होगा।
सबसे पहले मैं आपको अपना नाम लिखना, जो भी आपका नाम होगा पूरा नाम यहाँ पे लिख दोगे। इसके साइड में लिखा हुआ बॉर्न ऑन, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिख देना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे फिल करोगे। इसके बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देख करके लिख देना। साइड में यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। रजिस्ट्रेशन नंबर लिखने के बाद यहाँ पे साइड में इसके बाद आपको रोल नंबर लिखना है। रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड पे गिवन होगा, वहाँ से देख करके यहाँ पे आपको आप अपना रोल नंबर लिख देना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको पेरेंट्स का यहाँ पे सिग्नेचर चाहिए, साइन ले लीजिएगा आप लोग अपने पेरेंट्स का, यहाँ पे बोलिएगा साइन कर देने के लिए। ब्लू या ब्लैक बॉल पेन किसी भी पेन से यहाँ पे साइन करवा सकते हो। इसके नीचे में जिन भी पेरेंट्स से आप साइन लोगे उन्हीं का यहाँ पे बोलिएगा पूरा नाम लिखने के लिए। जिनका साइन होगा उन्हीं का नीचे में नेम लिखाएगा। इसके नीचे में जिनका साइन नेम होगा उन्हीं का मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखाएगा। I hope कि यहाँ तक आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। इसके नीचे में कैंडिडेट सिग्नेचर है, आपको सिग्नेचर नहीं करना है। कब सिग्नेचर करना है? आप लोग ये इन्विजिलेटर के सामने यहाँ पे सिग्नेचर करोगे। बस सिंपल सा इतना काम है, आप लोग ये करके लेके जाओ एग्जाम सेंटर पे। और जो माइनर नहीं है और जो माइनर होने के बाद भी उनके एग्जाम सेंटर पे नहीं मांगा जाएगा तो उनको minor form फिल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। जिनसे मांगा जा रहा है तो वो लोग फिल कर लीजिएगा। minor form आप लोग डाउनलोड कर सकते हो chartered studies के टेलीग्राम चैनल से। आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है chartered studies. रिक्वेस्ट करेंगे स्टूडेंट्स इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि स्टूडेंट का बेनिफिट हो सके। और लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए ताकि आपको सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट या ANNOUNCEMENT मिस ना हो पाए। अकेडमी पे ca foundation मई जून 23 के लिए बैचेज स्टार्ट हो चुका है जो कि 17 नवंबर 2022 से। बैचेज का नाम है महाबली बैचेज। अगर आप लोग इस बैचेज में ज्वाइन करना चाहते हो तो जल्द से जल्द अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। बेस्ट बात यह है कि यहाँ पे आप लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख सकते हो और साथ में अनलिमिटेड व्यूजर। कुछ स्टूडेंट का कुछ क्लासेस मिस हो गया होगा तो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में क्लासेस अवेलेबल है। अनअकैडमी पे पढ़ने का आपको मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो किसी एक बैच का भी सब्सक्रिप्शन लोगे ca foundation का तो आपको सारे बैचेस का एक्सेस मिल जाएगा। अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इसके बाद आप जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। अगर आपको ये प्राइस ज़्यादा लग रहा है तो आप chartered studies 10 coupon code use करोगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। या अगर आप सीए इंटरमीडिएट का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो या ca final का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, उसमें भी अगर आप chartered studies 10 coupon code use करोगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए सारे क्लासेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार फिर से बोलना है, आप chartered studies 10 coupon code जरूर यूज कीजिएगा अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते समय।